ओ नमो नाराय नाय जै मातारी दोस्तों आप देख रहे हैं आपका आपता यूच्यूब चैनल ब्रग तेवहार कथाएं मैं हूँ आपके साथ रिम जिम शिर्मा दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके साथ अक्षे तृतिया दोहसार चौबिस की बारे में बहुत ही महत् जानकारियां शेर करने जा रही हूं देखिए अब हम सभी जानते हैं कि अक्षर तृतिया का जो तेवहार है वो दस बई को मनाया जाएगा शुक्रबाल का ये दिन है शुक्रवारी अक्षे तृतिया है तो मातार लक्ष्मी को प्रसंद करने का बहुत सुन्दर मौका है अ अक्षर तृतिया में बहुत महत्व होता है खरीदारी का, तो खरीदारी आपको सोनी चांदी की खरीदारी कर रही हूं, यह सोनी चांदी जैसी ही अन्य ऐसी वस्तुई जो खरीद कर, हम माता लक्षपी भगवान श्रीहरी को प्रसंद न कर सकते हैं, उन चीजों की खरीदारी, अक्षर तृतिया पर और तीसरी चीज, दान पुनिके कर्विका बहुत महत्व होता है, तो अक्षर तृतिया पर आपको कब दान करना है और क्या दान करना है, यह सभी जानकारिया इस एक वीडियो में आपको फ्राप्ट होने चा रही है, कि जब भी मैं इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारियां आपके साथ शेयर करूँ, वो आपसे मिस न हो। बेखी सेनातन धर में अक्षे तृतिया एक बहुत ही खास तेवहार है। अक्षे तृतिया को हमाखातीज के नाम से जानते हैं। अक्षे तृतिया दोस्तों वैशाख माज के शुक्रपक्ष की तृतिया तिति को हर वर्ष बनाई जाती है। इस दिन विशेश पूजा रादना की जाती है, माता लक्षमी की और भगवान श्रीहरी विश्नो की। जिससे क्या होता है, हमारी जीवन में सुख सम्रधी आती है, सौभाग्य वर्धन होता है, हमारी संतानी बहुत अच्छी होती है, हम जिस भी रोजी-रोजगार में है, उसमें हमें बढ़ोती होती है। आज की दिन जो भी हम पुन्नी कर्म करते हैं, उसका फल हमें कोटी गुणा, मतलब कई गुणा मिलता है, तो हमें आज की दिन ये सधी कर्म ज़रूर करने चाहिए। की दिन जित्पी में इसी दिन में करेंगे। दिन धन योग बन रहा है गज केसरी योग बन रहा है शनी देव जो है वो शश योग का निर्मान कर रहे है रवी योग बन रहा है तो इस प्रकार से ये सभी जो योग बन रहे हैं इससे आपके जो पुन्य फल आज जो भी कर्म आप करते हैं उसका फल कई गुणा बढ़ जा देखिए अक्षय तृतिया की पूजन विधियप क्या होगी बहुत संक्षिप्तता से मैं आपको बता दूँ आज के दिन जो लोग व्रत रखते हैं वो सुबह प्रातकाल उचाहेंगे जो लोग वैशाक्सनान कर रहे हैं वो तो सुबह ही करी लेंगे पीले वस्तर आज के द प्रतिमा है फोटो है उन्हीं के स्थाफना कर हम विधि विधान के साथ उनका पूजन करते हैं तो एक पाटा लगाकर की पूरव विशा में फोतु प्रतिमा की श्थापना कीजिए और विधान के साथ में ने वग्वान शुहर विश्णू मैतालक्षमी का पूजन पंचामरित से उनका भी शेक कराईए, आज की पुजा में पीले वस्त्र आप उनको दीजे, यग्यो पवित दीजे, पीले फूरो की माला दीजे, पीले चंदन अर्पित कीजे, इसकी बाद में आपको शुद्गी का एक दीपकाज लगाना जरूर चाहिए, दूप अर्पित तुलसी पत्र का बहुत महत्व है, तो तुलसी पूजन तो कीजिए ही अक्षरतृतिया की दिन, तुलसी पत्र, तुलसी दल भगवान शेहर विश्नु के भोग में जरूर अर्पित करना है, तो इस प्रकार से विधे विधान के साथ में पूजन करना है, अब इसके लावा आज के दिन, कुछ भी, जो भी जाप करते हैं ना, उसका फल आपको कही ओना मिलता है, तो आज आप विश्नु सहस्तृ नाम का जाप कर लीजे, विश्नु चालीसा पढ़ लीजे, भगवान शेहर विश्नु के कोई भे मंत्र, ओम नमो भगवती वासुदेवाय, ओम नमो आठायन आए, मातने लक्ष्मी का कोई मंत्र, लगू मंत्र ले ले ले, या उनका जो संपूर मंच है, वो मंत्र ले कर के, आप उसका जाप कर ले, एक माला, मातने लकवान शेहर विश्नु का मंत्रों का आप जाप करना चाहें तो तुलसी की माला से, ये थोड़ा ध्यान वाली बात है तो आप इस प्रकार से माला रखें आज के दिन जो लोग अवरत रखेंगे वो फलाहार रह सकते हैं या शुद्ध सात्विक भोजन भी आप खा सकते हैं अब आज के दिन और क्या कर्म करने चाहिए तो देखिए आपको जरतमंदों को दान देना है दान पर संप पुनिफल के दान से भी हमें ज्यादा पुनिफल प्राप्त होता है तो आप उन चीजों का दान जरूर कीजे अक्ष्व तृतिया पर और आपको क्या करना चाहिए आज के दिन देखिए जो लोग वरत नहीं भी कर रहे हैं बगवान शिहर विश्णू और माता लक्ष्मी क आपको दर्शन किसी भी मंदिर जाकर जरूर करना है पेले पुष्मीया पित कर दे भोगिया पर पित कर दे इतना कर ले इसकी बाद दान पुनिके कर्म कर ले बहुत ज़्यादा नहीं दान करेंगे तो आप जलका ही दान कर ले मतलब कि आप चाहिए तो एक जलकलश का दान करें अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो बाजार में जो पैक्ट पानी मिलता है या शर्बत है कोई जूसस है आप इसका भी दान कीजे देखिए बहुत लोग समय के अब हाब में नहीं कर पाएंगे तो ऐसा नहीं है कि आप शर्बत बना करके ही दान करेंगे तो उसका बहुत ही पुनिफल आपको मिलता है आप अन्य का दान करें बहुत सारी ऐसी चीज़े दान पर बताई है मैंने आप उस वीडियो को जरूर देखिए और इन चीज़ों का दान कीजे आपके दरवाजे पर कोई वेक्ति आ जाए उसे खाली हाथ बिलकुल न लोटाएं उन्ह बेदान दक्षना भोजन करा के संतुष्ट करके ही भेजे आज अपना वैभार मधुर रखे किसी के साथ दुर्वाभार कभी बे शुब मौकों पर देखिए वैसे तो कभी नहीं करना चाहिए लेकिन आज तो बिलकुल ना करें तो इस प्रकार से अक्षयत रुतिया की इस उसका भी फल होता है तो वीडियो अंति तक आप भी देखा ये समस्त जानकारी अब आपके पास है इसी प्रकार से इस अक्षयत रुतिया को जरूर मनाएं वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजेगा आगे अपने दोस्तों परीजनों तक शेर जरूर कीजे चैनल पर प जरूर को जरूरी जरूर किसे इसे दो करते है इसाल हैे इसे उरूर्णी अवी अव्स को जो कर दो फिरूर क्योंति हांशन पर दो्टिक समस्तों चैनल तोक प्रिजह से दोजकि कर दो दोनर देख धूब भीडियो झारूर टोजब और है चैनल जरूर utिये झाב buy शर आप